तो हे एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sandhya computer classes. मैं श्रवण कुमार एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे स्वागत करता हूं। RSCIT exam मुख्य परीक्षा 31 जुलाई 2022, अध्याय नंबर 15, आपकी कंप्यूटर का प्रबंधन, भोकाल प्रश्नों उत्तरे रिवीजन फटाफट में एक बार फिर से आप सभी अभ्यर्थियों का तहे दिल से आभार। मेरे विद्यार्थियों, आप जुड़े हैं RSCIT के नंबर वन और बेहतरीन चैनल के साथ में, जो आपको RSCIT exam pattern wise तैयारी करवाता है और हर बार विद्यार्थियों की उम्मीदों पे खरा उतरता है। अगर चैनल पे पहली बार हैं और ये अगर सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे आप सभी अभ्यर्थियों को दिख रहा है कि निम्न विकल्पों में से आप किस प्रोग्राम, किसी प्रोग्राम को विंडोज़ 10 में कैसे अनइंस्टॉल्ड कर सकते हैं ना। आपसे क्या बोला है कि आप किसी प्रोग्राम को अनइंस्टॉल्ड कैसे कर सकते हैं। तो मेरे विद्यार्थी देखिएगा, विंडोज़ 10 के अंदर आपको क्या करना है कि अगर कोई प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करना है तो सिंपली आप सेटिंग में जाओगे, उसके बाद में ऐप्स एंड सर्विस में जाके वहाँ से भी आप कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन आपके पास में ये भी होता है कि आप कंट्रोल पैनल में गए, फिर प्रोग्राम के अंदर गए, फिर प्रोग्राम एंड फीचर में जाके भी आप कर सकते हैं। तो दोनों विकल्प जो आपको दिख रहे हैं यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाते हैं। मेरे विद्यार्थियों, यहाँ से जो है एग्जामिनर इस टॉपिक से आपको एक या फिर कभी कभार दो क्वेश्चन देता है, या तो फिर एक क्वेश्चन देगा या फिर कभी कभार क्या करेगा, दो क्वेश्चन देगा। तो जितने भी एग्जामिनर की अप्रोच होगी कि आपको कौन सा क्वेश्चन दे सकता है मेरे विद्यार्थियों, वो क्वेश्चन मैं आपको अभी दो से चार मिनट में बताने वाला हूं। तो बिल्कुल कतई चिंता वाली बात नहीं है, आप RSCIT के सबसे विश्वसनीय चैनल के साथ में हैं। यूज़र अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं, तो मेरे विद्यार्थियों आप सभी को याद रखना है कि विंडोज़ के अंदर जो है आपके यूज़र अकाउंट दो तरीके के होते हैं, स्टैंडर्ड और एडमिनिस्ट्रेटिव। ये दो अकाउंट होते हैं जो यूज़र अकाउंट की तरह कार्य करते हैं। देखो, स्टैंडर्ड जो होता है आपका एक सामान्य अकाउंट होता है, जबकि जो एडमिनिस्ट्रेटिव है ये आपका विशेष अकाउंट होता है। क्या होता है? एडमिनिस्ट्रेटिव आपका विशेष अकाउंट होता है, जबकि जो स्टैंडर्ड है आपका एक सामान्य अकाउंट होता है। इतनी सी बातें आपको यहाँ से क्लियर होनी चाहिए कि अकाउंट कितने होते हैं, तो दोनों होते हैं। कभी का कभी कभार क्या करता है कि निम्न निम्न में से विंडोज 10 में कौन सा यूजर अकाउंट नहीं होता है, तब क्या करता है कि ये स्टैंडर्ड आपको दे देता है, फिर एडमिनिस्ट्रेटिव दे देता है, फिर ए व बी दोनों दे देता है, या फिर चौथा ऑप्शन देता है उपरोक्त में से कोई नहीं। और क्वेश्चन आपको क्या बोला है कि कौन सा नहीं होता, तो फिर आपको उपरोक्त में से कोई नहीं के साथ में जाना होता है। कभी कभार एग्जामिनर है हल्का सा है आपके साथ में खेल खेलता है तो उसमें आपको थोड़ा सा बातें समझ नहीं होगी, बाकी क्वेश्चन तो यही बनने वाले हैं। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार RSCIT exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। आपसे बोला है विंडोज़ 10 में एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया जा सकता, तो किसके माध्यम से नहीं किया जा सकता? मेरे विद्यार्थियों इंटरनेट से सीधे, तो आप बोलेंगे हाँ सर हम कर सकते हैं, इंटरनेट से सीधा तो कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो सकता है। विंडोज़ स्टोर से भी हो सकता है, यानी कि जहाँ से आप विंडोज़ का सॉरी किसी भी ऐप्स को इंस्टॉल या अनइंस्टॉल विंडोज़ 10 के अंदर वगैरह कर सकते हैं। एज it is जैसे आपका प्ले स्टोर यूज़ में आता है ना, वैसे ही विंडोज़ के अंदर विंडोज़ स्टोर का यूज़ किया जाता है। सीडी फाइल या पेन ड्राइव से भी हो सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे है नहीं। फिर आपको चौथा ऑप्शन दिया है कि वर्ड की फाइल का उपयोग करते हैं, तो मेरे विद्यार्थियों वर्ड की फाइल का उपयोग करके आप नहीं कर सकते हैं, ये बस इतनी सी बात यहाँ से पता रखनी है, ताकि अगर ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है और ऐसे इजी क्वेश्चन आपके गलत नहीं होने चाहिए। अगला क्वेश्चन और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी आप स्टार लगा दो, इस बार जो है इसको भी पूछे जाने की कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा, अगर मैं कहूँ, मैं उन क्वेश्चन को स्टार मार्क कर रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा परबल हाईली पॉसिबिलिटी है इनको पूछे जाने की। कि निम्न में से कौन सी सुविधा आपके कंप्यूटर की स्थिति और सिस्टम सेटिंग को पिछली बार के समय वापस लाने के लिए प्रयोग में ली जाती है? तो मेरे विद्यार्थियों आप सभी को पता रखना है सिस्टम रीस्टोर यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। यानी कि आपको क्या करना है कि आपके कंप्यूटर की सेटिंग या पिछले समय को जो है आपकी जितनी भी रिकवरेज थी उन सभी को अगर आपको वापस स्टोर करना है तो आप किसके माध्यम से करोगे, सिस्टम रीस्टोर के द्वारा किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि विंडोज़ 10 में प्रोग्राम को इंस्टॉल करने के क्या विकल्प हैं। तो मेरे विद्यार्थी मैंने बताया ना विंडोज़ से भी आप कर सकते हो, है ना, विंडोज़ स्टोर से भी कर सकते हैं, इंटरनेट से सीधे हो सकता है, है ना, और सीडी डीवीडी से भी हो सकता है। तो उपरोक्त सभी आपका करेक्ट हो जाता है। कभी कभार क्या करता है आपको सीडी का पूरा नाम पूछता है, तो मेरे विद्यार्थी को पता रखना है कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। और अगर डीवीडी पूछे तो डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी होता है। इतनी सी बातें आपको पता होनी चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन है आ, कि प्रिंटर एक कंप्यूटर पर निम्न में से आ, किन कंट्रोल पैनल या सेटिंग विकल्प के उपयोग से इंस्टॉल्ड किए जा सकते हैं। तो ये कंट्रोल पैनल हो सकता है, हार्डवेयर एंड साउंड डिवाइस आप कर सकते हैं, प्रिंटर फिर ऐड, ऐड प्रिंटर आप कर सकते हैं। अगला फिर है कि सेटिंग फिर डिवाइस में जाके प्रिंटर या स्कैनर, ऐड प्रिंटर और स्कैनर आप कर सकते हैं। यानी कि दोनों विकल्प यहाँ से आपके बिल्कुल ही करेक्ट हो जाते हैं। तो कतई चिंता वाली बात नहीं है। जितनी एग्जामिनर की अप्रोच होगी मेरे विद्यार्थियों सारी अप्रोच आपके सामने रखने वाला हूं, तो आपका काम तो बस ये बनता है कि सेशन को ईमानदारी के साथ में फैला दो यार, कि जो व्यक्ति कम से कम इकतीस तारीख को एग्जाम में बैठने वाला है उसको ऐसा ना लगे कि यार हमने कुछ भी नहीं पढ़ा है। मेरे विद्यार्थियों मैं हमेशा बोलता हूँ कि मेरा मोटो हमेशा एक ही है कि जितने भी विद्यार्थी RSCIT exam दे रहे हैं उन सभी को नाइन्टी से पार करवाना। बस शर्त यह है कि जितनी बातें कम से कम आपको बोली जा रही हैं उन सभी बातों को अगर आपने अच्छे से समझ लिया ना, तो मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, हंड्रेड एंड वन परसेंट बोलता हूँ कि दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है जो इस लॉलीपॉप एग्जाम में आपको नाइन्टी से क्रॉस करने से रोक सके। बस आपके अंदर क्या है कि थोड़ा सा एग्जाम का फोबिया बन रखा है, बट मुझे प्लस सिक्स ईयर से भी ऊपर का एक्सपीरियंस है आपके इस एग्जाम से रिलेटेड, तो कतई चिंता वाली बात नहीं है। आप तो सेशन को एंजॉय कीजिए, बस आपको वहाँ पे थोड़ा पेशेंस के साथ में एग्जाम देना है, बाकी कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। बीसीसी आपसे बोला है तो बीसीसी का पूरा नाम तो वैसे क्या होता है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। क्या होता है मेरे विद्यार्थियों, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। अब देखो ईमेल का आपसे पूरा नाम पूछेगा, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। क्या होता है विद्यार्थियों, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। अब कभी कभार क्या पूछेगा कि ईमेल के संदर्भ में सीसी क्या है, तो सीसी मेरे विद्यार्थियों कार्बन कॉपी होती है। फिर आपसे बोलेगा कि ईमेल में फोल्डर एक तो आपका ट्रेस होता है जिसमें डिलीट मेल रहते हैं, एक आपका ड्राफ्ट होता है जिसमें आपके आधे अधूरे मेल रहते हैं, और एक आपका स्पाम होता है जिसमें अनचाहे मेल रहते हैं। इतनी सी बातें आपको पता रखनी है। फिर आपसे बोलेगा कि निम्नलिखित में से एक वैलिड जो है आपके ईमेल आईडी का उदाहरण कौन सा है, तो मान के चलो एक्स वाई जेड सारे लेटर स्मॉल है, एट द रेट फिर आपका जीमेल डॉट कॉम या फिर one two three Gmail Gmail dot com है ना, ये मान के चलो कि मैंने लिखा है, तो ये आपका क्या है कि वैलिड आपके ईमेल एड्रेस का नाम है। मोस्टली वो क्या करता है, जैसे देता है वी एम ओ यू है ना, V M O U at the rate one two three Gmail dot com है ना, तो मान के चलो ये आपको दिया, तो ये आपकी क्या है, एक वैलिड ईमेल आईडी का एग्जाम्पल है। अब ईमेल आईडी लिखते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो सारे जो लेटर हैं क्या है, सारे लेटर कैसे होने चाहिए, स्मॉल है ना, जितने भी लेटर हैं स्मॉल होने चाहिए, स्पेस बीच में नहीं होना चाहिए, है ना, स्पेस नहीं होना चाहिए, एक आध क्या होना चाहिए तो सर सिंबल होना चाहिए। बाकी जो आपको पता रखना है और क्या क्या होना चाहिए, तो जो है एक डोमेन कोड भी होना चाहिए, जैसे डॉट कॉम वगैरह जो कुछ भी आपको देखने को मिलता है। तो इतनी सी बातें अगर क्लियर है तो ईमेल से क्वेश्चन आपका बिल्कुल इस बार फंसने वाला है। आगे बात करते हैं कि विंडोज़ टेन में फाइल एक्सप्लोरर रिबन किस टैब का उपयोग आप फाइल या फोल्डर पे छिपे दृश्यमान बना सकते हैं, तो मेरे विद्यार्थी व्यू का उपयोग करके आप ये कार्य कर सकते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि एग्जाम में पूछा इस बार जा सकता है, तो आप सभी लोग पता रखना। बाकी बीसीसी वाले की हाईली पॉसिबिलिटी बन रही है ना।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अति महत्वपूर्ण question exam point of view से, इसको अगर मैं चाहूँ तो बोले दो स्टार लगाऊं और मेरी मर्जी मेरी मर्जी पड़े तो इसमें मैं तीन स्टार भी लगा दूं। आपको तो बस बोलना है कि इस बार ये एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। हंड्रेड एंड वन परसेंट बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन इस बार देखने को मिल जाएगा कि आमतौर पर किस प्रकार के निजी ईमेल खाते का उपयोग कंप्यूटर पर ईमेल को डाउनलोड करने के लिए किया जाता है। मेरे विद्यार्थियों, आउटलुक के अकाउंट तीन होते हैं। कितने होते हैं? तीन होते हैं। अब देखो आउटलुक के अकाउंट कौन कौन से, एक तो आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज होता है। क्या होता है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, है ना, ये लिखा हुआ भी है, आप इधर भी देख लेना अगर इधर समझ में नहीं आए तो। एक तो आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज होता है, एक आपका पीओपी थ्री होता है। कौन सा होता है? पीओपी थ्री। एक होता है आपका I M A P. अब देखो क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि व्यापार सेटिंग में किसका इस्तेमाल किया जाता है, किस आउटलुक अकाउंट का उपयोग व्यापार सेटिंग में किया जाता है। तो मेरे विद्यार्थियों, अगर व्यापार सेटिंग की बात आए तो आपको क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज करना है। लेकिन अगर आपसे क्या बोले निजी ईमेल डाउनलोड, क्या बोले निजी ईमेल डाउनलोड, तो जब भी निजी ईमेल डाउनलोड की बात करें तो विद्यार्थी पीओपी थ्री के साथ में आपको जाना है। आपसे यहाँ से क्या पूछा है, निजी ईमेल को डाउनलोड करने के लिए, तो पीओपी थ्री आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट विकल्प हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अकाउंट एक विशेष उपयोगकर्ता अकाउंट है जो कंप्यूटर पर लगभग विंडोज 10 की हर सेटिंग तक पहुंचने का इस्तेमाल किया जाता है। मैंने क्या बोला कि स्टैंडर्ड आपका कैसा है, सामान्य है। कैसा है? सामान्य। एडमिनिस्ट्रेट आपका कैसा है, विशेष अकाउंट है। कैसा है? विशेष अकाउंट है। इतनी सी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए। ये दोनों अकाउंट आपके विंडोज 10 में मौजूद होते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि आमतौर पर किस प्रकार के, किसी प्रकार के जो है आउटलुक अकाउंट यानी ईमेल खाता व्यापार सेटिंग में इस्तेमाल किया जाता है। तो अभी मैंने बताया ना कि जब व्यापार सेटिंग नाम ले तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, अगर निजी ईमेल की बात करें तो पीओपी थ्री। बाकी क्वेश्चन इस बार यहाँ से फंसने वाला है, या तो फिर पीओपी थ्री पूछे या फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज पूछे, दोनों में से इस बार एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जिन जिन क्वेश्चन को मैं स्टार लगा रहा हूँ ना भाई, उनको तो अच्छे से देख ही लेना, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मेरे विद्यार्थियों। ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में ऑप्शन सहित ऐसे के ऐसे आपको हूबहू देखने को मिलेंगे। देखो विंडोज़ 10 में फाइल या फोल्डर को लॉक करने के लिए कौन सी एप्लीकेशन आपकी मदद करती है, तो इस क्वेश्चन को भी लगा दो स्टार, लगा दो आग पानी में, जवानी इसे कहते हैं। और RSCIT exam में इस बार जो है तांडव करके आ जाना 90% के साथ में, क्योंकि RSCIT की कहानी तो इसे ही कहते हैं। माधव की सौगंध इस बार जो है एग्जाम में तांडव होगा और परीक्षा हॉल में पेपर के इस बार गर्दे उड़ने वाले हैं। तो यहाँ से जो है आपका फोल्डर लॉक बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। सर ये विंडोज़ डिफेंडर क्या होता है? तो विद्यार्थियों आपका जो विंडोज़ डिफेंडर होता है इसका इस्तेमाल ये आपका रियल रियल टाइम एंटीवायरस होता है जो डिफॉल्ट रूप से मौजूद होता है विंडोज़ 10 के अंदर। जो आपका कोर्टाना है विद्यार्थियों, कोर्टाना क्या है? वॉइस पावर्ड पर्सनल असिस्टेंट है जिसका उपयोग सर्च बॉक्स की तरह विंडोज़ 10 में किया जाता है। तो इतनी सी बातें कम से कम आपको यहाँ से क्लियर रखनी है। तो मेरे विद्यार्थियों ये थे आपके जो है पंद्रहवें चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले थे, आपके एग्जामिन के जितने भी अप्रोच हो सकती थी सारी की सारी अप्रोच मैंने आपके सामने रख दी है। अगर सेशन पसंद आए तो सेशन को लाइक करें, चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए हमसे जुड़ने के लिए हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट Sandhya dot computer dot classes के नाम से हमें फॉलो करें और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करें। अंत में एक प्यारी सी कमेंट जरूर दें कि ये सेशन आपको कैसा लगा है। बस इसके बाद में एक चैप्टर और रहा है जो आपका कंप्यूटर के प्रबंधन से है, यानी कि कंप्यूटर के अन्य अनुप्रयोग से है। बस उसके बाद में आपकी चैप्टर वाइज एमसीक्यू बिल्कुल एकदम सुपड़ा साफ यानी खल्लास होने वाली है। फिर अपन जो है कल के दिन जो है, यानी ये तो मैं आज आपकी करवा दूंगा, फिर कल आपकी बिल्कुल तबीयत वाली क्लास होने वाली है। आप खुद बोलोगे कि सर हमारी बल्ले बल्ले हो गई इस एग्जाम के अंदर। तो आप कतई चिंता वाली बात नहीं है, आप बिल्कुल सेफ जोन के साथ में हैं। तो मेरे विद्यार्थियों मेरी उम्मीदों पे इस बार आपको खरा उतरना है, हम तो आपकी उम्मीदों पे उतरेंगे ही। आपको बस 90 से पार इस बार लेके आना है। हर बार लेके आते हैं, हर एक विद्यार्थी लेके आता है, इस बार आपको भी लेके आने हैं। पेपर इजी आएगा, पेपर से रिलेटेड जो भी फोबिया है अगर अभी भी माइंड में है तो उसको बाहर निकाल देना। संध्या कंप्यूटर जो चैनल को ज्वाइन करके आप अपनी तैयारी को एक मजबूत धार दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलूंगा नेक्स्ट सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।